आज मैं आप लोगों को लाइव रिज़ल्ट दिखा रही हूँ। आप देखिए मेरी जो स्किन का जो कलर है वो दो कलर आपको दिख रहा होगा। जहाँ तक मैंने पैक लगाया था अपने हथेलियों में वहाँ तक वाइट है, बाकी एरिया मेरा ब्लैक है। दूसरे हाथ में भी सेम है, जहाँ तक मैंने पैक लगाया था वो वाइट है, बाकी एरिया ब्लैक है। तो आज मैं आप लोगों के साथ मेरा लाइव रिजल्ट शेयर करूँगी। और ये जो रेमेडी है बहुत अच्छा वर्क करता है हमारे टैनिंग को ख़त्म करने में। तो सबसे पहले आपको ले लेना है हाफ लेमन, यहाँ पर मैंने लिया है, इसे छोटे छोटे टुकड़ों में मैंने कट कर लिया है। लेमन में वो पा, इतनी पावरफुल इंग्रेडिएंट होती है ना, जो लेमन होता है हमारे स्किन से टैनिंग को ख़त्म करता है। इसमें विटामिन सी पाया जाता है जो हमारी स्किन पे साइन लेके आता है, चमक लेके आता है और जो काली परत जमी होगी ना उसे टोटली ये ख़त्म कर देता है। अब जो हम मोस्ट इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट यहाँ पर ले हैं एलोवेरा। तो फ्रेश एलोवेरा लीजिएगा, इस ये जो वर्क करेगा ना, जितने भी हमने यहाँ पर रेमेडी यूज़ किए हैं वो आपस में मिलने के बाद जो आपकी स्किन पे वर्क करेगा ना, आप देखते ही बनेगा। तो एलोवेरा के पत्ते ले लेना है। तीसरा इंग्रेडिएंट आपको ले लेना है पोटैटो, आलू ले लेना है। आलू क्या करता है, हमारी स्किन में जितने भी दाग धब्बे हैं रिमूव करता है, टैनिंग को ख़त्म करता है। और ये जो हम पैक बना रहे हैं इसे आप अपने फेस पे भी अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि हमने ऐसे कोई भी इंग्रेडिएंट नहीं डाले हैं जो हमारे फेस को नुकसान करे। हाँ, कभी-कभी क्या होता है किसी को लेमन सूट नहीं करता है तो वो बात अलग है, तो एक बार आप चेक कर लीजिएगा, अगर आपको लेमन सूट नहीं करता तो फेस पे अप्लाई मत कीजिएगा, अदरवाइज़ आप इसे फुल बॉडी पे इस्तेमाल कीजिएगा, टैनिंग आपको एक बार में ही फ़र्क नज़र आने लगेगा। अब यहाँ पर जो आपको लास्ट इंग्रेडिएंट लेना है वो लेना है टमाटर। टमाटर में भी वो प्रॉपर्टी पाई जाती है जो टैनिंग को ख़त्म करती है, स्किन को लाइटिंग एंड ब्राइटनिंग करती है। तो यहाँ पर हमने जितने भी इंग्रेडिएंट लिए हैं सब में वो गुण है जो हमारी टैनिंग को ख़त्म करने में हेल्प करेगा, स्किन को लाइटिंग एंड ब्राइट करने में हेल्प करेगा, हमारा जो स्किन टोन है, रंग है, उसे निखारने में हेल्प करता है। अब इसे एक अच्छा सा फाइन पेस्ट बना लेना है। आपको इसमें पानी वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करना है, क्योंकि इन सारे जितने भी इंग्रेडिएंट हमने ऐड किए हैं सब में अपने आप में ही जो पानी रहता है उसी से ये काफ़ी अच्छे से पिस जाएगा। तो यहाँ पर इसे हमने काफ़ी अच्छा फाइन पेस्ट बना लिया है। अब ये थोड़ा सा लिक्विड है, अगर इसे हम ऐसे ही अपने बॉडी पे या फेस पे अप्लाई करेंगे तो क्या होगा, ये गिरने लगेगा। तो इसको थोड़ा सा थिक करने के लिए हम यहाँ पर चावल का आटा इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो उसकी जगह पे आप बेसन भी ले सकते हैं। यहाँ पर मैं राइस फ्लोर यूज़ कर रही हूँ। जो चावल का आटा होता है वो हमारी स्किन को लाइटिंग एंड ब्राइटनिंग करता है, इसमें वो प्रॉपर्टी होती है और हमारे पूरे बॉडी पे या फिर जहाँ भी आप अप्लाई कर रहे हैं, हाथों पे, पैरों पे, एक अच्छा खासा स्क्रब का भी काम करेगा, क्योंकि चावल के आटे में छोटे-छोटे पार्टिकल होते हैं जो हमारे डेड स्किन को रिमूव करने में बहुत अच्छा हेल्प करता है।
अब इसको क्या करना है, जहाँ पर भी आपको अप्लाई करना है, हाथों पे, पैरों पे, अंडर आर्म पे, वहाँ पर आपको ले लेना और अच्छे से इसे रब करना है। कम से कम चार पाँच मिनट तक आप अच्छे से रब कीजिए और पाँच से दस मिनट तक आपको इसे लगा के यूं ही छोड़ देना है। जब ये सूख जाएगा या फिर दस मिनट हो जाएंगे, उसके बाद आपको नॉर्मल वाटर से अपना जो फेस है या फिर हाथ पैर जहाँ भी आप अप्लाई किए हैं उसे वॉश कर लेना है। उस दिन आप साबुन का इस्तेमाल ना करें, बस ये पैक, इसके बाद आप इसे नॉर्मल वाटर से वॉश कर लीजिए। देन उसके बाद आप जो भी मॉइस्चराइज़र अप्लाई करते हैं, बॉडी लोशन अप्लाई करते हैं, वो कर सकते हैं। हफ्ते में इस रेमेडी को आप दो से तीन बार अपने जहाँ भी अप्लाई कर रहे हैं बॉडी पे आप अप्लाई कर सकते हैं। रिजल्ट आपको बहुत अच्छा मिलेगा। देखिए यहाँ पर मैंने अपना हाथ जो है वॉश करके आ गई हूँ और आपको फ़र्क नज़र आ रहा होगा, दोनों में काफ़ी डिफरेंस आएगा गाइस। एक बार आप ज़रूर इस्तेमाल करें और मुझे बताएं कि रेमेडी आपको कैसा लगा। इसी तरह के और भी अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thank you.